हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Ayush और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो जैसे कि आप सब जानते हैं, आप सभी की class 12th की जो परीक्षाएँ होंगी, बोर्ड परीक्षाएँ, वो नज़दीक आ रही हैं। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं आ गया हूँ organic chemistry के जो MOST IMPORTANT NAME REACTIONS हैं उसकी वीडियोज़ को लेकर। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम होती है कि उन्हें नेम रिएक्शंस याद नहीं रहते हैं, या वो भूल जाते हैं या कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा नेम रिएक्शन किस रिएक्शन के साथ है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं इस वीडियो में आपको नेम रिएक्शंस के बारे में बताऊंगा, उन्हें याद कैसे रखना और किस तरह के क्वेश्चंस उन नेम रिएक्शन से आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं, उन क्वेश्चंस के बारे में भी बात करूंगा। तो ये वीडियोज़ की सीरीज़ होने वाली है, इसमें मैं दो तीन या चार वीडियोज़ अपलोड करूंगा और हर वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा नहीं, तीन या चार रिएक्शंस ही आपको बताऊंगा ताकि आप उन्हें आराम से याद रख सकें और एक ही साथ आपको बहुत ज़्यादा याद ना करना पड़े। एक बार में दो या तीन रिएक्शंस बताने से क्या है, आपको याद रहेंगी चीज़ें और आप उन्हें भूलेंगे नहीं और आप ज़्यादा कंफ्यूज भी नहीं होंगे। तो इस वीडियो में मैं तीन या चार नेम रिएक्शन आपको बताने वाला हूँ और इसी तरह मैं इसके आगे के चार रिएक्शन आपको अगली वीडियो में अपलोड करूँगा। इसी तरह मैं तीन या चार वीडियो जिसमें अपलोड करने वाला हूँ। तो अगर आप इन्हें देखते हैं तो आपके जो बोर्ड एग्ज़ाम में जो आपके नेम रिएक्शन से क्वेश्चन आएंगे उनमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और आपने मॉडल क्वेश्चन में भी देखा हो कि नेम रिएक्शन से जो है बहुत सारे क्वेश्चन थे, तो नेम रिएक्शन को तो आप कभी भूलिएगा नहीं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं इसी तरह की वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू। तो सबसे पहला रिएक्शन है फिंकस्टीन रिएक्शन। इस रिएक्शन में हम क्या करते हैं, किसी भी अल्काइल ब्रोमाइड या अल्काइल क्लोराइड को हम NaI से ट्रीट करा के, NaI के साथ रिएक्शन करवा के उसे अल्काइल आयोडाइड में चेंज करते हैं। तो क्योंकि अल्काइल आयोडाइड को प्रिपेयर करना उतना थोड़ा मुश्किल होता है, तो इसलिए हम उसे पहले क्लोराइड या ब्रोमाइड में चेंज करते हैं और उसके बाद हम उसे आयोडाइड में चेंज करते हैं। तो इसमें रिएक्शन क्या होता है, हम इसमें आर सी एल या आर बी आर को, हम इसमें आर सी एल या आर बी आर को एन ए आई और एसीटोन के साथ हम ट्रीट करते हैं, यानी एन ए आई और एसीटोन के साथ हम रिएक्शन करवाते हैं। और होता क्या है कि आर आई आपका बन जाता है, यानी यहाँ आपके कार्बन की जो चेन है वो, और हमारा आयोडाइड बन जाता है।
और NaCl या NaBr जो है ये आपका बाय प्रोडक्ट बन जाता है। तो ये आपका जो है वो रिएक्शन हो गया। और इसमें आपको क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, आपको एक रिएक्शन दे देगा और पूछ सकता है कि डायरेक्ट कि ये कौन से नेम रिएक्शन का रिएक्शन है। तो अगर आपको कोई रिएक्शन दे दिया, आर के जगह मान लीजिए आपको सी एच थ्री दे देगा कि C H three C L और इसे, इससे हमें बनाना है सी एच थ्री आई, तो हम कौन से रिएक्शन का यूज करेंगे। तो आप आराम से बता सकते हैं कि इसमें हम ये फिंकलस्टीन रिएक्शन का यूज करेंगे, क्योंकि ये बहुत आसान है और इससे हम आराम से जो है ये जो है यहाँ प्रोडक्ट बना सकते हैं। तो चलिए अब अगले रिएक्शन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो आपका रिएक्शन है वो स्वार्ट्स रिएक्शन। तो स्वार्ट्स रिएक्शन में क्या है, अगर एक अल्काइल क्लोराइड या अल्काइल ब्रोमाइड को मेटालिक फ्लोराइड के प्रेजेंस में such as A G F, H G two F two, C O F two या F, S B F three, तो आपको इतना नहीं जानना है, बस आपको एक ए जी एफ के बारे में जानना है। तो यदि हम अल्काइल क्लोराइड या अल्काइल ब्रोमाइड को ए जी एफ के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो हमें अल्काइल फ्लोराइड मिलता है। तो यदि हम किसी अल्काइल क्लोराइड को ए जी एफ के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो हमें अल्काइल फ्लोराइड मिलता है। अब क्योंकि अल्काइल फ्लोराइड्स भी जो है वो बनाने में थोड़ा मुश्किल होता है डायरेक्ट, तो इसे भी हम पहले, पहले ब्रोमाइड या क्लोराइड बनाते हैं और उसके बाद फिर हम इसे स्वार्ट्स रिएक्शन का यूज करके इसे फ्लोराइड में कन्वर्ट करते हैं। तो इससे आप, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है या तो कन्वर्जन में क्वेश्चन आ सकता है। ये रिएजेंट आपको पूछ सकता है कि स्वार्ट्स रिएक्शन में कौन सा रिएजेंट आपका यूज होता है, तो आप बोलेंगे ए जी एफ। इसी तरह कन्वर्जर्स में, कन्वर्जेंस में जो होता है वो ये रिएक्शन बहुत ज़्यादा यूज होता है। तो इस रिएक्शन को याद रखना है आपको, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो मैं बता रहा हूँ। तो चलिए अब अगले रिएक्शन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो रिएक्शन है आपका वह है वुर्ट्ज़ रिएक्शन। तो वुर्ट्ज़ रिएक्शन में हम क्या करते हैं, हम दो कार्बन चेन को आपस में जोड़ सकते हैं। तो इसमें क्या है कि यदि आपके पास एक कार्बन चेन है जिसमें हेलोजन लगा हुआ है और आपके पास एक और कार्बन चेन है जिसमें हेलोजन लगा हुआ है, और हम उसे क्या करते हैं, सोडियम मेटल के साथ रिएक्शन करवाते हैं, तो इन दो, ये दोनों जो है ये पूरा निकल जाता है और ये दोनों आर और आर डैश आपस में जुड़ जाते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं, अगर इसको ड्राई इथरल मीडियम में कराया जाता है ये रिएक्शन, तो यहाँ पे हम अल्केन बना सकते हैं।
तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन आ सकता है कि आपको एक कंपाउंड दे दिया है two C H three C L, ठीक है, ये इसका दो मोल लिया है और इसके साथ आपको दिया है plus two N A sodium के साथ रिएक्शन करवाएगा और मीडियम जो है वो आपका हमेशा जो है वो आपका ड्राई ईथर ही रहेगा। तो अगर आपका मीडियम ड्राई ईथर है और सोडियम के साथ रिएक्शन करवाया है तो आपको तुरंत जान जाना है कि वो रिएक्शन जो है वो वुर्ट्ज़ रिएक्शन है। तो वुर्ट्ज़ रिएक्शन के साथ इसका अगर यहाँ आपको ए दे दे और लिख क्वेश्चन रहेगा कि राइट द प्रोडक्ट ए, तो आप क्या करेंगे, आपको तुरंत प्रोडक्ट क्या करना है, दोनों सी एल हटा देना है और दोनों सी एच थ्री को आपस में जोड़ देना है, बस आपका प्रोडक्ट बन गया। अब मैंने यहाँ सारे रिएक्शंस के आपको डेफिनेशंस भी लिख दिए हैं ताकि अगर आपको एग्जाम में शॉर्ट नोट्स आए तो आप आराम से इसे बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए इसका डेफिनेशन क्या होगा कि alkyl halide react with sodium in dry ether to give hydrocarbons containing double the number of carbon atoms present in the halide. This reaction is known as Wurtz reaction. तो अगर आपको क्वेश्चन आए तो किसी तरह का भी क्वेश्चन आए तो आप उसे आराम से डील कर सकें, इसलिए मैंने इसे बनाया है। और अगर आपको कुछ इसमें लग रहा है तो आप इसे नोट भी कर सकते हैं, आप कॉपी में नोट कर सकते हैं ताकि आपको याद रहे। तो आइए एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि इस वीडियोज में हमने कौन-कौन से तीन रिएक्शंस के बारे में सीखा है। सबसे पहले हमने सीखा फिंकस्टीन रिएक्शन के बारे में, जिसमें हम अल्काइल क्लोराइड या अल्काइल ब्रोमाइड को अल्काइल आयोडाइड में चेंज कर रहे थे। तो फिंकस्टीन रिएक्शन में हमने क्या सीखा कि हम अल्काइल क्लोराइड या अल्काइल ब्रोमाइड को NaI के साथ रिएक्शन करवा के अल्काइल आयोडाइड में चेंज कर सकते हैं। दूसरा रिएक्शन है आपका स्वार्ट्ज रिएक्शन। स्वार्ट्ज रिएक्शन में हमने सीखा कि हम अल्काइल क्लोराइड या अल्काइल ब्रोमाइड को AgF के साथ रिएक्शन करवा के अल्काइल फ्लोराइड में चेंज कर सकते हैं। तो इसमें हम अल्काइल क्लोराइड या अल्काइल ब्रोमाइड को AgF के साथ रिएक्शन करवा रहे थे और उसे अल्काइल फ्लोराइड में चेंज कर रहे थे। इसके बाद हमने तीसरा रिएक्शन में देखा जो था वुर्ट्ज़ रिएक्शन। तो वुर्ट्ज़ रिएक्शन जो था इसमें हम क्या कर रहे हैं, हम कार्बन चेन को डबल कर रहे हैं, यानी किसी अल्काइल क्लोराइड, अल्काइल ब्रोमाइड यानी किसी भी अल्काइल हैलाइड को अगर हम सोडियम मेटल के साथ रिएक्शन करवाएँ तो वो क्या होता है, कार्बन चेन जो होता है वो डबल हो जाता है, आपस में जुट जाता है। और ये रिएक्शन जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इससे क्वेश्चंस हर साल आते हैं और आप इन डेफिनेशंस को भी लिख कर याद कर सकते हैं ताकि आप एग्जाम में इसे लिख पाएँ। तो इस वीडियो में इतना ही, इसके आगे के रिएक्शंस को मैं अगली वीडियो में लेकर आऊँगा। तो उन वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि अगर मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।